Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट टू, ठीक है, सेकेंड यूनिट का शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। फर्स्ट यूनिट के हमने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पढ़ लिए हैं। अब हम बात करेंगे सेकेंड यूनिट का जो पहला आपका, ठीक है, पहला आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है वो है आपका थर्ड, ठीक है। फर्स्ट यूनिट में आपका केवल फर्स्ट और सेकंड ही था, इसमें देखते हैं कितने हैं, दो तीन चार, ठीक है, उनको हम एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, कह रहा है फास्फोलिपिड, ठीक है, कह रहा है फास्फोलिपिड्स तथा ग्लाइकोलिपिड्स में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो इन दोनों में आपको क्या करना है, अंतर बताना है, ठीक है। फास्फोलिपिड और आपका ग्लाइकोलिपिड्स, इन दोनों में कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो दोनों में सामान्य होंगी, कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो दोनों में कैसी होंगी, डिफरेंट होंगी, ठीक है। तो वही आपको क्या करना है, दोनों तरफ लिखना है, ठीक है। दोनों तरफ आपको वही एक एक करके लिख देना है, वही क्या हो जाएंगे, इनके दोनों के अंतर हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए क्या करना है, आपको दो लाइन इस तरह से पेज में बना लेनी है। एक तरफ क्या लिखना है फास्फोलिपिड्स, दूसरी तरफ क्या लिखना है आपको ग्लाइकोलिपिड, ठीक है। तो फास्फोलिपिड्स में आपको सबसे पहले क्या लिखना है कि इन्हें फास्फो, इन्हें क्या कहते हैं, फास्फाटाइड्स कहते हैं, ठीक है। इन्हें जो फास्फोलिपिड्स होते हैं इन्हें फास्फाटाइड्स भी कहते हैं, और ग्लाइकोलिपिड्स को क्या कहते हैं, सेरेब्रोसाइड, ठीक है, क्या कहते हैं, सेरेब्रोसाइड्स भी कहते हैं, ठीक है। तो फास्फोलिपिड आपका क्या हो जाएगा, फास्फाटाइड, और ग्लाइकोलिपिड क्या हो जाएगा, सेरेब्रोसाइड हो जाएगा, ठीक है। तो फास्फाटाइड क्या होता है, ये आपका नाइट्रोजनस बेस होता है, जिसे हम नाइट्रोजन क्षारक कहते हैं, ठीक है। ये किससे जुड़ा रहता है आपका, फास्फाइड ग्रुप से, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, या नाइट्रोजन क्षारक, ठीक है, जुड़ा रहता है नाइट्रोजन क्षारक फास्फेट ग्रुप से जुड़ा रहता है, ठीक है, फास्फेट ग्रुप से, ठीक है, किससे, फास्फेट ग्रुप से जुड़ा रहता है, ठीक है। तो उसी को क्या कहते हैं, फास्फाटाइड कहते हैं, ठीक है। जब नाइट्रोजन बेस किसी फास्फेट ग्रुप से जुड़ा रहता है तो उसे फास्फाटाइड कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपका सेरिब्रोसाइड्स है, ठीक है, सेरिब्रोसाइड्स है, ये आपका क्या होता है, ये आपका ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड होता है। क्या होता है, इसको कहते हैं ग्लाइको, ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड, ठीक है, क्या कहते हैं, ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स का एक सामान्य नाम होता है, ठीक है। इसका ही ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स का ही सामान्य नाम है, ठीक है, का सामान्य नाम।
ठीक है, इसका सेरिब्रोसाइड का, सेरिब्रोसाइड जो है वो ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड का सामान्य नाम है, जनरल नेम है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या लिखना है आपको, सेकंड, दूसरा पॉइंट किसमें, फास्फोलिपिड में, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपका आ जाएगा यह है, ठीक है, जो आपका फास्फोलिपिड होता है वो क्या होता है, फैटी एसिड, ठीक है, बसीय अम्ल हो गया और आपका ग्लिसरॉल हो गया, फास्फोरिक अम्ल हो गया, नाइट्रोजनस बेस तथा अन्य सब्स्टिट्यूएंट्स के कंपाउंड होते हैं, ठीक है। तो आपका जो फास्फोलिपिड है वो किस किस के कंपाउंड होते हैं, आपके फैटी एसिड भी रहता है इनमें, ग्लिसरॉल भी रहता है, फास्फोरिक एसिड भी रहता है और नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जिन्हें नाइट्रोजन क्षार कहते हैं वो भी रहता है, और कुछ और भी इसमें सब्स्टिट्यूएंट या अवयव प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो इन सबसे बने हुए पदार्थ आपके क्या कहलाते हैं, फास्फोलिपिड कहलाते हैं, ठीक है। सेकंड ग्लाइकोलिपिड में आपको सेकंड लिखना है, ये फैटी एसिड तथा कार्बोहाइड्रेट्स के कंपाउंड होते हैं। तो ये केवल आपके फैटी एसिड और कार्बोहाइड्रेट्स के कंपाउंड होते हैं जिनमें नाइट्रोजन तो होता है लेकिन फास्फोरिक अम्ल नहीं होता है, ठीक है। नाइट्रोजन होगा आपका लेकिन फास्फोरिक एसिड जो है आपका नहीं होगा, ठीक है। इसी तरह से थर्ड आपका हो जाएगा फास्फोलिपिड का, इनके अंतर्गत फास्फोग्लिसराइड्स, फास्फो, फास्फोइनोसाइटाइड्स तथा क्या होगा, फास्फो स्फिग्नोटाइड्स आते हैं। तो जो आपका फास्फोलिपिड्स होता है इसके अंतर्गत आपका क्या आता है, इसके अंतर्गत आपका फास्फोग्लिसराइड्स आते हैं, ठीक है, फास्फोग्लिसराइड। सेकंड क्या है आपका फास्फो आयनोस, आयनोसाइटाइड्स, ठीक है। एंड थर्ड क्या हो जाएगा आपका फास्फो इस, इस स्पिंगोसाइड, ठीक है, फास्फो स्पिंगोसाइड, ठीक है। तो इस तरह के जो तीन आपके पदार्थ हैं वो किसके अंतर्गत आएंगे, आपके फास्फोलिपिड्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और आपका जो ग्लाइकोलिपिड्स है इसमें क्या आएगा, कह रहा है इसके अंतर्गत आपका क्या आएगा, केरेसिन आएगा और आपका क्या आएगा, फ्री, फ्री नॉनसिन, ठीक है, और नर्वोन तथा क्या आएगा आपका ऑक्सी नर्वोन, ठीक है। तो ये आपके ग्लाइकोलिपिड्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तीन आपका क्या रखना है, केरेसिन आपका और फ्रेनोसिन रखना है और आपका क्या हो जाएगा नर्वोन और आपका क्या हो जाएगा ऑक्सी नर्वोन, ठीक है। तो ये आपके किसके अंदर आए, अंतर्गत आएंगे, आपके ग्लाइकोलिपिड्स के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। फोर्थ अगर हम देखें, ठीक है, फास्फोलिपिड में, तो यह अधिक मात्रा में पाए जाने वाले मेम्ब्रेन लिपिड हैं, ठीक है। क्या है, अधिक मात्रा में पाए जाने मेम्ब्रेन लिपिड, यानी कि मेम्ब्रेन के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है।
अधिक मात्रा में पाए जाने वाले क्या है आपके मेम्ब्रेन लिपिड हैं। यह मेम्ब्रेन के बेसिक स्ट्रक्चर कंपोनेंट होते हैं। कैसे होते हैं? बेसिक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट, यानी कि मेम्ब्रेन का जो स्ट्रक्चर बना होता है वो लगभग इन्हीं से आपका बना होता है और कभी भी अधिक मात्रा में स्टोर नहीं होते, ठीक है। ये कभी एक्सेस में स्टोर नहीं होते, ठीक है, कम मात्रा में ही रहते हैं। फोर्थ कह रहा है यह ब्रेन के महत्वपूर्ण कंस्टिट्यूएंट हैं। क्या है आपके मस्तिष्क के ये क्या होते हैं? महत्वपूर्ण कंस्टिट्यूएंट होते हैं, ठीक है। यह ब्रेन में सॉलिड मैटर का आठ परसेंट होते हैं, ठीक है। कौन आपका? ग्लाइकोलिपिड, ठीक है। सॉलिड मैटर का या ठोस पदार्थ का लगभग आठ परसेंट आपका कौन बनाता है? ग्लाइकोलिपिड बनाता है। यह अन्य टिश्यूज जैसे लीवर हो गया में भी पाए जाते हैं, ये लीवर में भी आपके देखने को मिलते हैं, ठीक है। कौन? ग्लाइकोलिपिड्स, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट आपका हो जाएगा कि फास्फेट ग्रुप लिपिड रेसिड्यू से अटैच रहता है। जो आपका फास्फेट ग्रुप होता है वो किससे? लिपिड, मान लो ये क्या आपका लिपिड, ठीक है, ये अगर आपका लिपिड है तो लिपिड का सबसे अंतिम छोर क्या कहलाता है आपका? रेसिड्यू कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है आपका? रेसिड्यू कहलाता है, ठीक है। लिपिड का सबसे अंतिम सिरा क्या कहलाता है? रेसिड्यू, और उसी से क्या लगा रहता है आपका? फास्फेट ग्रुप जो है लगा रहता है, ठीक है। किसमें आपका? फास्फोलिपिड में। ग्लाइकोलिपिड की बात करें तो कह रहा है ग्लाइकोलिपिड में कार्बोहाइड्रेट ग्रुप लिपिड रेसिड्यू से अटैच रहता है। इसमें क्या होगा? इसमें आपका कार्बोहाइड्रेट ग्रुप किससे लगा रहता है? लिपिड लिपिड रेसिड्यू से, ठीक है। और इसमें लिपिड रेसिड्यू से क्या लगा रहेगा आपका? फास्फेट ग्रुप, ठीक है। तो ये क्या आपका फास्फोग्लिसर फास्फोलिपिड है और ये क्या आपका ग्लाइ ग्लाइकोलिपिड है। तो फास्फोलिपिड में क्या होगा? फास्फेट ग्रुप लगा रहेगा किससे? लिपिड रेसिड्यू से। और ग्लाइकोलिपिड में क्या होगा अभी? इसमें कार्बोहाइड्रेट लगा रहेगा किससे? लिपिड रेसिड्यू से, ठीक है। तो इस तरह से आपका यहाँ पर फास्फोलिपिड और ग्लाइकोलिपिड कंप्लीट होता है, ठीक है, जो कि आपका शॉर्ट आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से आपने पांच जो है अंतर दोनों में बता देना है, पांच नहीं चार बता देना है, ठीक है, हो जाएगा आपका अच्छा खासा, ठीक है। तो इस तरह से इसको आपको पढ़ लेना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching and share the video.